यहां पर आ रही है जैसे हम सब खाना बना यह नहीं पाएंगे पूरा बारी से तेज़ पूल का मेंगेट अंजली खाना देखिए किस तरह खा रही है नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आसा करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे जो भीया दीदी हमारे चैनल पर नए है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक करना ना भूलिएगा तो लाश्ट तक वीडियो देखन प्लीज आप सब को अच्छा लगेगा तो आज मेरा पूरा परवार अनी पूरा फाउज ही कठा है तो इनके पापा सहर चले गए हैं काम करने आज उनको गए हुए एक महीना दस दिन हो गया होगा साइद अभी आगी देखते हैं कितने दिन में वह आएंगे उनका जैसा मर आज़ी करेगा तो यहां पर सब लोग बैठे हैं चलते हैं वीडियो बनाना सुरू करते हैं खाना पानी के तयारी करते हैं आगे तक देखना आज वीडियो में किस तरह कैसे हम घर को मैनेज किया कैसे इन सब को खाना बना के दिए तो अज आज आनी पानी आदि तुफान बहुत आइता बारिस दी हुआ आपर ब बन्जन समर्प में पानी तो यहां परमाckenben कि नगे लाज़ तो एकering का कई लुड़l कर नुबादर ओवालटी पानी इतना पदूर्ण आथे ऑ लोग वाय थी पानी लानी तो मिल्लग रहती हैं. तो इहां पर भाल दिया है, यहां दौग आगया तो जठाव कुरह चलते हैं, उठाटे हैं और लपाई कर दी हूँ. यहां पर आ गया सुबह-सुबह खाने के लिए. तोले चलते हैं बाल्टी रखाते हैं नलते हैं. तो दोस्तों हम सब बर्तन धुल लिए सब लाकर यहां पर बर्तन रख दी हूँ दाल रख दी हूँ और यहां गुंजन सबजी धो रही है तो बारिस तो लगातार हो रहा भी बूदावादी हो रहा था यहां से पानी ट्यपक रहा भी है अब यही सोच रहे हैं कि खाना बन पाएगा कि आज नहीं तो यहां चाय हमारा उबर रहा है आप सकते बात करें यह भगोना छोटा है यहां पर लगा दी हूँ यह खपड़ा जो कहते हैं यीट का तो बह जा रहा है इसके साइज का चूला नहीं है चाय बनाते थोड़ा दिकत होता है बड़ा वर्तन में बनाना चाहिए तो यहां तो चाय हमारा लगबर पक चुका है तो अब चलते हैं दाल रखते हैं और यहीं पर खाना बन रहा है आज गय से नहीं भरवा पाए तो दोस्तों यहां पर कुक कर रख दी हूँ यहां पर चूले पर दाल पकने के लिए चाय उतार के यहां रख दी हूँ सबजी रख दिये हैं आज सबजी भी बनेगा और यहां पर चावल रखे हैं तो खाना बन रहा है और बारिस ना हो तो अच्छी बात है नहीं तो पूरा खाना अमारा बन भी नहीं पाएगा वहाँ फर्स पे चूला जला भी नहीं सकते फर्स तूट जाएगा तो यही बात है तो यहाँ पर बता रही है बकरियों को दिखा रही थी तो यहाँ पर खड़े हैं सब अंजली यहाँ पर खड़ी है सोटर पहें लो अंजली ठंड लग रहा है ठंड लग रहा है पहन लो नहीं लग रहा है तो हम तो पहने हैं स्वेटर तो दोस्तों यहां पर दाल हमारा एक सीटी लग गया है यहां पर सब लोग को चाई दे दी हूं यहां पर गुंजन चाई पी रही है पस पिल जे बसे हम पिली जे चाई चंदन वहां चाता लेकर आ तो दोस्तों यहाँ पर डाल बना ली हूं चावल भी बन गया है हमारा अग रोटी बनाना है सबजी बनाना बाकि है सबजी जा रही हूं तड़कने और पहले की तरह जिंद्धी इसी तरह भीचता था देखिए बारी सो रहा है यहां पर सब पानी चपक रहा है तो यहां भी बैठी हूं यहां भी पानी चपक रहा है जोपड़ी बफाले मैं नहीं खाना कोई मिलास है, उसमें पहले वाला याद आ रहा है और यहां सब पादी नहीं तपक रहा है लेकिन पानी नहीं तपक रहा है तो दोस्तो पानी बहुत बरस रहा था यहां सब पानी टपक रहा है आगे आप सब देख रहे हैं चूले के पास दिवाल से तो वैसे बहुत अच्छा कंडिशन घर का भी नहीं है टीन साइट भी बहुत टपक रहा है कल वाले वीडियो में दिखाऊंगी मेरे घर में पूरा पानी पानी से भर गया है बिस्तर भी गीला हो गया वाल पे मोर बेठा हुआ है पानी में भी रहा है यह आप मैं भी खाना बना रही है चातले के खड़ी हुई है मोर के दखाने के लिए साल और के बड़ी है तीन मोर बेठे हुए है तीन मोर है भगवान साथ दुसमन को भी गरीबी न दे तो चातनी घर पे है और आज हम जा रहे हैं इसकूल पे बच्चों को फीस को लेकर वहां इसकूल से सरजी बुलाए हैं बोले हैं कि चले आओ बात कर लो हिसाब जोडा ल आप पूरा करना तो आप चलते हैं हम इसकूल पे तो आगे का लुक्येशन आफ सब टिखाएंगे और दोस्तों हम थुद वीडियो बनाएंगे तो सही से वीडियो तो सूट करने का कोशिश करेंगे आगे चलते हैं यहां पर खाशी भी हा आ रहा है उनको तो अप चल लहे है यह रास्ता विलकुल सोना साना चलता नहीं है बहुत कम देखिए गाउं का रास्ता कुछीज तरह होता है और शहर में तो बहुत फॉल्पाड होता है तो गाउं सहर का यही है खास बात तो आप चलते हैं आगे हैं देखिए सब गेहु लगा है इधर भी गेहु लगा है तो इस वाले खेत में सिर्फ गेहु गेहु बोया हुआ है सरसों बहुत कम तो यह रास्ता विलकुल गाउं में ही गया है चल रहे है देखिए इसी गाउं के बीच से हमें जाना है तो अभी कोई दिख नहीं रहा है इसलिए वीडियो बना रही है तो हम चलते चलते आ गए इस्कूल के पास और यहां पर देखिए इस्कूल यही है और बिल्कुल यह इस्कूल गाउ में है इधा सब घर दिख रहा है पास में गाउ है तो यह नहीं गाउ में ही इस्कूल है बच्चे सब सोर मचा रही है तो इस्कूल का में गेट इसकूल में अंजली खाना देखिए किस तरह खा रही है बाकि यहां छोटे छोटे बच्चे सब खाना खा रही है अंजली मैं आ गई इसकूल पे तो अंजली सरमार रही है यहां पर खा रही है जमा कर चुके यहां पर कागज लिए हैं अवजार हैं तो यहां से चलते हैं बच्चो गुंजन सीतल गुंजन चन्न सफ्रे नहीं मिलवाई अंजली को आश उब को दिखाई सब्सक्राइब गई तो यहां पर चोटे बच्चे थे उनको दिखा सकती थी लेकिन जो बड़े बच्चे थी उनको नहीं दिखा सकती थी क्योंकि वह बोलते नहीं मेरा मत बनाओ तो इसकूल बनाना अच्छी बात भी नहीं फिर भी अंजली के लिए बना दी दोस्तों खा खाना बनाई बढ़िये मुश्किल से तो आज का खाना कैसा लगा अंजली तो आज अंजली की स्कूल पर भी गए थे यह सामके टाइम वीडियो सूट कर रहे हैं वीडियो दुद्रा रहा होगा और वीडियो में कोई गलती होगा तो माप करना तो कल वाले कमेंट में सभी भा लिए नहीं हो रहा है हमारे यहां तो रात से ही बारी साधी तुफान और खुब ठंड हो रहा है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों